Hello friends, eat and chill by Drashti's kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एकदम सब सारी सब्जियों से भरा हुआ mix veg paratha, जो आप बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। बच्चे अगर आपके कोई भी सब्ज़ी नहीं खा रहे हैं तो उसमें ऐड करके आप उसको पराठा बना सकते हैं। तो सबसे पहले अब हम एक पैन लेंगे, उसमें वन टेबल स्पून ऑयल ऐड करेंगे। हमें थोड़ा सा ही ऑयल, ज़्यादा हमें ऑयली नहीं बनाना है। उसके बाद जैसे ही ऑयल गर्म हो जाए, आपको उसमें वह एक चॉप की हुई ऑनियन ऐड करनी है। ऑनियन जैसे ही सोते हो जाए, आपको इसमें capsicum, cabbage, carrot, beetroot, peas यानी मटर और बोटल गार्ड यानी दूधी को सबको अच्छे से कद्दूकस कर लेना है। इसमें one tablespoon salt, one tablespoon हल्दी पाउडर, वन टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर, सबको अच्छे से मिक्स करके अब इसमें मैं one tablespoon chaat masala, half tablespoon garam masala, one tablespoon लाल मिर्च पाउडर अच्छे से मिक्स करके दो मिनट के लिए कुक होने दूंगी। अब हमारा जो मसाला है वो कुक हो चुका है। लास्ट में हम इसमें तीन बॉईल किए हुए आलू ऐड करेंगे। आप इसकी जगह स्वीट पोटैटो भी ऐड कर सकते हैं। अब आलू को हमारे जो मसाला है उसके साथ अच्छे से मिक्स करके ऐसे ही दो मिनट रहने दीजिए। लास्ट में मैं यहाँ पे one tablespoon lemon juice और हाफ टी स्पून शुगर ऐड करूँगी। इससे खट्टा मीठा टेस्ट अच्छा आएगा और ऊपर से हम धनिया ऐड कर देंगे। मसाले को ठंडा कर लीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा लिया है, उसमें टू टेबल स्पून ऑयल और थोड़ा सा नमक ऐड करके मैं यहाँ पे डो रेडी कर लूँगी। अब उसकी छोटी छोटी लुइयाँ बना के ऐसे हमें पहले सर्कल में बेलना है। उसके बाद बीच में हमारा जो मसाला है उसको रख के साइड में थोड़ा सा पानी लगा के ऐसा स्क्वायर पॉकेट जैसा बना लीजिए। अब ये पराठे को हम ऑयल में मीडियम फ्लेम में अच्छे से उसको सेक लेंगे, जिससे हमारा पराठा है वो एकदम क्रिस्पी हो जाएगा। तो लीजिए हमारा mix vegetable paratha रेडी है। आप इसके अंदर चीज़ भी ऐड कर सकते हैं। अगर ये आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Bye bye.